सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि shala darpan निरंतर अपडेट होता रहता है, जिसकी जानकारी समय समय पर आपको Royal Teacher यूट्यूब चैनल पर दे दी जाती है। आज फिर shala darpanupdate हुआ है और वर्तमान में आप सभी जानते हैं सभी सरकारी विद्यालयों में Result का काम चल रहा है। Result का काम होने के कारण shala darpan में भी Result से संबंधित ही अपडेट आते रहते हैं। इस बार जो अपडेट आया है वो Result के संबंधित है कि आप Result को वेरीफाई की जगह unverify कर सकते हैं। अगर आपने गलती से Result को वेरीफाई कर दिया है तो उसको अब unverify कर सकते हैं। साथ ही इसमें दोनों तरह से है, जैसे ऐसे को अब अगर वेरीफाई कर दिया है तो भी unverify कर सकते हैं, और साथ ही जो छठी, सातवीं, नौवीं, ग्यारहवीं के Result को वेरीफाई कर दिया है तो उसको भी unverify कर सकते हैं। उसको कुछ इस तरह से समझ सकते हैं, जैसे किसी क्लास का Result है जो जनरेट Result के बाद वेरीफाई का ऑप्शन पास में आ रहा था। छठी और सातवीं में अभी आर के एस एम बी के नंबर शो नहीं हो रहे हैं, उसकी वो जल्द ही शो हो जाएंगे ऐसी उम्मीद जताई जा रही है, ऐसे संकेत भी मिल रहे हैं। लेकिन पास में वेरीफाई का Result का भी ऑप्शन आ रहा था तो कई साथियों ने वेरीफाई भी कर दिया है Result को, लेकिन Result को unverify भी वो कर सकते हैं। किस प्रकार करेंगे वो बता देते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं, मैं आ गया हूँ shala darpan पे। यहाँ मैंने लॉगिन प्रोसेस नहीं दिखाया, लॉगिन आप सभी को करना आता है ऐसी हम उम्मीद करते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे एक परिणाम टैब आ रहा है, Result का जो टैब आ रहा है उसको ओपन कर दीजिए। Result टैब ओपन करने के बाद एक और सब ऑप्शन आएगा, परीक्षा परिणाम प्रविष्टियाँ, तो इसको खोल लीजिए। परीक्षा परिणाम प्रविष्टि को खोलने पर यहाँ पे नीचे सब ऑप्शन और आ जाते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, पहले तो आएगा unlock समेटिव असेसमेंट, यानी ऐसे को unlock कर सकते हैं। यहाँ पे unverify Result 2022 ये दोनों ऑप्शन किस लिए है, ये तो है एसए के लिए, जो S A one, S A two, S A third अगर आपने नहीं भरा है अभी तक, उसमें लॉक का ऑप्शन दिखा रहा था, तो अब आप उसको unlock करके भी भर सकते हैं। साथ ही छठी, सातवीं और नौवीं, ग्यारहवीं का Result अगर आपने वेरीफाई कर दिया है तो उसको इस ऑप्शन से unverify भी कर सकते हैं। ये किस प्रकार करना है उसके लिए दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ कि जैसे हम पहले समेटिव असेसमेंट या एसए की एंट्री करते हैं, एसए की एंट्री करने के लिए यहीं पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्लास पूछी जाएगी, तो क्लास मैंने भर दी। शो स्टूडेंट डिटेल के ऊपर हम क्लिक कर देते हैं तो नीचे एक लिस्ट खुल जाएगी जिसमें ये देखिए विद्यार्थी का नाम, S R number, S A one two third सारे भरे हुए हैं और पास में लॉक भी कर रखे हैं। ये सारे विद्यार्थी लॉक है। अब हम इसको unlock करना चाहेंगे, या कहते हैं कि गलती से ये लॉक हो गया है, या इसी प्रकार जो छठी से सातवीं, नौवीं, ग्यारहवीं का Result है जो आपने लॉक कर दिया है तो उसको भी unlock कर सकते हैं। तो इसके लिए आप समेटिव असेसमेंट unlock वाले ऑप्शन पे चले जाइए। ये है unlock समेटिव असेसमेंट ऐसे unlock, तो इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमसे क्लास पूछी जाएगी, तो कौन सी क्लास का समेटिव असेसमेंट unlock करना है, सेक्शन और शो स्टूडेंट बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए। ये करने के बाद दोस्तों नीचे लिस्ट खुलेगी, तो यहाँ पे जिस बच्चे को हम सेलेक्ट करेंगे उसका unlock हो जाएगा। जैसे मैंने एक बच्चे को सेलेक्ट किया है, सेलेक्ट ऑल का भी ऑप्शन है, ऑल भी कर सकते हैं। एक बच्चे को हम सेलेक्ट कर लेते हैं और unlock के ऊपर क्लिक कर देते हैं। तो देखते हैं कि जिस बच्चे को हमने सेलेक्ट किया था वो unlock हो चुका है। यहाँ पे चार बच्चे ही शो हो रहे हैं।
अब हम दोबारा प्रविष्टि में जाएंगे कि जिसको unlock किया था उसको दोबारा प्रविष्टि भी करनी है, तो समेटिव असेसमेंट में जाएंगे। ये दोस्तों मैं दोनों का एक साथ ही बता रहा हूँ, जैसे समेटिव असेसमेंट है और ऐसे का दोनों के इसी तरह से होगा। तो यहाँ पे हमें क्लास पूछी जाएगी, फिर, फिर भर दीजिए और यहाँ पे देख लीजिए कि जिसका हमने पहले लॉक दिखाया था उसको unlock भी किया है, वापस लॉक का ऑप्शन भी आ रहा है। धन्यवाद साथियों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।